Amit Shah की बातें अभी तक, अभी आज के डेट में उनकी बातें सही है कि उनका कोई चैलेंज नहीं है। तो इनकी योजनाओं और इनके कार्य प्रणाली पर जब तक आप टारगेट नहीं करेंगे, जब तक एक नया डेवलपमेंट मॉडल नहीं देंगे, तब तक मोदी को चुनौती दे पाना अभी मुश्किल ही लग रहा है। तो ये बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि विरोधाभास पैदा कर रही है। इसमें सैंतीस सीट का दावा करना ये आ, अभी उस कंडीशन में नहीं है आरजेडी या महागठबंधन। बिहार में क्या नीतीश कुमार का सत्रह साल से शासन था, क्या क्या सुधार हुए यहाँ पर? क्या यहाँ पर पलायन रुक गया? क्या यहाँ पर बेरोजगारों को रोजगार मिल गया? क्या यहाँ शिक्षा की स्थिति अच्छी हो गई? क्या यहाँ मेडिकल सुविधाएं अच्छी हो गई? कांग्रेस हो चाहे जो भी क्षेत्रीय दल हो, उनके पास मोदी को काउंटर करने के लिए वो अस्त्र नहीं है। देखिए, सबसे पहले बात कि जितने भी क्षेत्रीय दल हैं इनमें है वंशवाद है। वंशवाद को लेकर बीजेपी हमेशा चोट करती है और ये वंशवाद जो है ये उतना कारगर, उतना मजबूत नेतृत्व तो नहीं दे पा रहा है कि बिहार में आखिर ये लोग क्या रखेंगे। बिहार का जनता इतना मूर्ख नहीं है कि वो केवल जातीय समीकरण पर लोकसभा में वोट करे। नीतीश कुमार और लालू यादव एक साथ हो जाएंगे तो लोकसभा में भी इनको परास्त कर देंगे। यही समीकरण उत्तर प्रदेश में मायावती और अखिलेश यादव ने मिल के बनाया 2019 के चुनाव में। क्या उसका परिणति हुआ? बिहार अभी तक टेररिस्ट स्टेट के रूप में गिनती नहीं होता था, लेकिन अगर आप देख ले पाँच छः वर्षों से तो यहाँ पर है जो यासीन भटकल पकड़ा जाता है, दरभंगा में छापेमारी होती है तो क्या क्या पकड़ा जाता है, पूर्वी चंपारण में देख लें, सिवान में देख लें। 2015 में जो नीतीश कुमार और लालू यादव मिलकर लड़े तो उस समय सबसे बड़ा बात था कि 2015 में नीतीश कुमार की छवि जो थी वो काफ़ी कद्दावर, मजबूत और एक, एक, क्या का सुशासन वाले नेता की थी और वो बिहार के लिए चुनाव, क्योंकि बीजेपी शासित राज्यों में भी भ्रष्टाचार के मामले नहीं आए हैं। आप कुछ भी कह लें, लेकिन बीजेपी भ्रष्टाचार से मुक्त पार्टी एक तरह से रही है, जिस पर कभी भी गंभीर भ्रष्टाचार के आरोप नहीं लगे हैं और भ्रष्टाचार के कारण उनका सरकार नहीं गिरा है। कि चलो हम नहीं बन पाएंगे लेकिन मोदी को भी नहीं बनने देंगे। और इसी फॉर्मूले पर यह है कि हम बिहार से जो उनचालीस सीट उनको मिला उसको किसी तरह कम करके हम उसको दस पंद्रह पर ला दें। इनका है कि बंगाल में कहीं बीजेपी फ्लॉप हो जाती है। देखिए, आशाओं पर इनका टिका हुआ है, काम पर नहीं टिका हुआ है। तो ये बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि विरोधाभास पैदा कर रही है। इसमें सैंतीस सीट का दावा करना ये आ, अभी उस कंडीशन में नहीं है आरजेडी या महागठबंधन। ये जितने भी पूंजीपति की बात होती है, सबसे अधिक अडानी ने अपने जीवन में फायदा कमाया था राजीव गांधी के समय में।
जितने भी पूंजीपति की बात होती है, सबसे अधिक अडानी ने अपने जीवन में फायदा कमाया था राजीव गांधी के समय में।
एक साधारण हीरे व्यवसायी से वो पॉलीमर का बिजनेस करके अरबपति बन गए थे और वो लगातार मनमोहन सिंह के सरकार में भी फायदा उठाए हुए हैं, अंबानी अडानी से जो भी जिसका भी बात हो।
एक साधारण हीरे व्यवसायी से वो पॉलीमर का बिजनेस करके अरबपति बन गए और वो लगातार मनमोहन सिंह के सरकार में भी फायदा उठाए हुए हैं, अंबानी अडानी से जो भी जिसका भी बात।
साल 2024 आज से ठीक एक साल के बाद पूरे भारत में चुनावी माहौल रहेगा।
बिहार सहित देश भर की तमाम पार्टियां चुनाव प्रचार प्रसार में लगी रहेंगी और इसको लेकर बिहार सहित पूरे देश में तैयारियां जो हैं वो अभी से शुरू हो गई हैं। गृह मंत्री Amit Shah का बिहार में रैली होने वाला है और उसके पहले उन्होंने कह दिया कि कोई चुनौती नहीं है कि हम पूर्ण बहुमत से एक बार फिर से अपनी सरकार लेकर आ रहे हैं। इधर tejashwi yadav कह रहे हैं कि बिहार में बीजेपी की नो एंट्री है। इन तमाम मुद्दों पर हम चर्चा करने के लिए जुड़े हैं हमारे सहयोगी आदेश पुरी जी हैं। क्या कहेंगे, कौन सा कार्ड tejashwi yadav खेलना चाहते हैं? कह रहे हैं कि बिहार में बीजेपी की नो एंट्री है, कौन सा उनके पास ब्रह्मास्त्र है, कौन सा कार्ड खेलेंगे? क्या वही जातीय समीकरण का वो खेल खेलेंगे क्या?
देखिए, ये Amit Shah का कल बयान आया कि कोई चुनौती ही नहीं है 2024 में, और जनता जो है दो बार से विपक्ष भी नहीं चुनी है अभी तक, विपक्ष कभी विपक्षी दल के लिए भी अपना मतदान नहीं किया है। तो tejashwi yadav यहाँ कहते हैं कि सैंतीस सीट हम जीतेंगे बिहार में, कि नीतीश जी हैं साथ में और हम सैंतीस सीट जीतेंगे। लेकिन सबसे बड़ी बात है कि आप, आ, मैं केवल बिहार की ही नहीं बात कर रहा हूँ, पूरे देश की बात कर रहा हूँ कि आप इस मोदी सरकार को हराने के लिए 2024-2019 से अलग कौन ऐसा मुद्दा, कौन ऐसा हथियार अपने पास रखे हुए जिनके दम पर आप हराने का दावा करते हैं। आप देख लें तो इनके पास वही रहता है हमेशा कि नफरत फैल रहा है देश में, सांप्रदायिकता बढ़ रही है। ये 2014 से पहले इसी आधार पर नीतीश कुमार ने जो है वो समर्थन वापस 2013 में ले लिया था। 2019 में भी यही आया बात, लेकिन दोनों बार जनता ने इससे ऊपर उठ के वोट दिया। आज अगर आप देख ले बिहार की स्थिति, तो बिहार में आखिर कौन ऐसा इनके पास ब्रह्मास्त्र, आपने सही यूज़ किया कि जिसके दम पर इन्हें विश्वास है कि हम बीजेपी को नहीं यहाँ पे आगे बढ़ने देंगे। इनके पास लग रहा है कि हम नीतीश कुमार और आरजेडी जो है, महागठबंधन जो है मिल जाएगा तो वोट शेयरिंग जो है वो हम लोग का वैसा हो जाएगा कि हम उन्हें हरा देंगे। लेकिन आ, सबसे पहले तो बिहार में जो ताज़ा चुनाव हुआ है, जैसे कुढ़नी का चुनाव हुआ, गोपालगंज का चुनाव हुआ या फिर आपको मोकामा का चुनाव हुआ, उस आधार पर देखा जाए तो महागठबंधन को जो वोट शेयर मिलना चाहिए वो नहीं मिलते हुए दिख रहा है। और जो लोकसभा का चुनाव होता है ना, वो राष्ट्रीय मुद्दा को लेकर जनता का दिमाग सीधे दिल्ली रहता है। दिल्ली में कौन है विपक्ष में? अभी तक देखा जाए विपक्षी एकता की बात की जाए, कौन साथ में है विपक्षी एकता में? नीतीश कुमार जब पहली बार 9 अगस्त को बाहर हुए एनडीए से, तो उन्होंने पहला बयान दिया कि ये पूछिए कि 2014 में जो आए वो 24 में आएंगे कि नहीं आएंगे। उसमें बड़ा ही वो जोश में थे, उनको लगा कि हम बिहार में एनडीए को छोड़ेंगे, पूरा देश का विपक्ष जो है उनको गले लगा लेगा।
ऐसा हुआ नहीं, सभी जगह उनका फ्लॉप हो गया। तेलंगाना के भी सीएम आए, वो अलग अपना प्रधानमंत्री बनने का प्लानिंग कर रहे हैं, जो इनके सहयोगी हैं उनके साथ हो गए, चाहे वो उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री हो अखिलेश यादव, केजरीवाल, ये सारे लोग उनके साथ हो गए। तो भाई, और उनमें भी अभी एक कहा जाए तो विपक्ष का एक जो है चेहरा अभी तक सामने वो लोग नहीं रख पाए हैं। तो आखिर किस आधार पर आप एक ही ब्रह्मास्त्र जो है चला रहे हैं 2014 से मोदी पर? 2014 नहीं, जबकि वो गुजरात के सीएम थे तभी से चला रहे हैं, लेकिन उसका कोई असर नहीं हो रहा है, वो लगातार उनका कद बढ़ते ही जा रहा है। आप सोचिए कि बिहार में आखिर ये लोग क्या रखेंगे। बिहार का जनता इतना मूर्ख नहीं है कि वो केवल जातीय समीकरण पर लोकसभा में वोट कर दे। अगर देखिए 2019 का चुनाव, आरजेडी को एक भी सीट नहीं मिला, एक भी सीट उन्हें नहीं मिला था, और उनचालीस सीट ये जीत गए। ऐसा नहीं है कि पहली बार जदयू और बीजेपी साथ लड़ रही थी, जो 2009 में भी लड़ी थी, 2004 में भी लड़ी थी साथ में, इतना बड़ा मेजोरिटी नहीं मिला था। तो ये कहीं ना कहीं नरेंद्र मोदी का और बीजेपी का जो कार्यप्रणाली है, नरेंद्र मोदी का चेहरा जो है, उस पर बिहार ही नहीं बल्कि नॉर्थ इंडिया के लोग ज़्यादा विश्वास करते हैं कि ये प्रधानमंत्री के लिए सक्षम उम्मीदवार हैं, और जो वोटिंग होता है वो ऊपर उठ के होता है। और सबसे बड़ी बात कि बिहार में आप, बिहार के, बिहार में आपको कैसे उतना वोटिंग मिलेगा? केवल देखिए, अब जा, जात पात और जातीय समीकरण पर ही वोट नहीं होता है, बिहार की स्थितियों को भी देखकर ही वोट होता है कि बिहार में क्या नीतीश कुमार का सत्रह साल से शासन था, क्या क्या सुधार हुए यहाँ पर, क्या यहाँ पर पलायन रुक गया, क्या यहाँ पर बेरोजगारों को रोजगार मिल गया, क्या यहाँ शिक्षा की स्थिति अच्छी हो गई, क्या यहाँ मेडिकल सुविधाएँ अच्छी हो गई। अगर ऐसा हुआ रहता, बिहार मॉडल की एक बात करते हम, तो एक होता कि हाँ कि आ, इनको बहुत बड़ा एज मिलता। लेकिन आप देख रहे हैं कि बिहार में खुद ही यहाँ पर लोग जो हैं महागठबंधन समस्याओं में घिरी हुई है, जदयू के अंदर बवाल हुए हुए है, वहाँ पर पार्टी टूटने की बात हो रही है, आ, फिर से जो है वो आरजेडी के तरफ से जो है वो लगातार दबाव डाला जा रहा है कि आप दिल्ली जाएं, दिल्ली जाएं, और ये जो हैं बिहार छोड़ने का नाम नहीं ले रहे हैं, बिहार में ही दिमाग जो है इनका केंद्रित है, समाधान यात्रा पर निकले हुए हैं, लेकिन समस्याएं बिहार में इतना ज़्यादा है और इसका कुछ उपाय नहीं किया जा रहा है। तो आप सोचिए कि बिहार में के लोग आपको किस आधार पर वोट करेंगे कि आप दावा कर रहे हैं कि सैंतीस हम यहाँ पर सीट जीत जाएंगे। केवल जातीय जो समीकरण है वो तो जातीय समीकरण तो इतिहास रहा है कि नरेंद्र मोदी ने 2014-19 में जातीय समीकरण को तोड़ के रख दिया। अगर ये सोचते हैं कि हम नीतीश कुमार और लालू यादव एक साथ हो जाएंगे तो लोकसभा में भी इनको परास्त कर देंगे, यही समीकरण उत्तर प्रदेश में मायावती और अखिलेश यादव ने मिल के बनाया 2019 के चुनाव में, क्या उसका परिणति हुआ? कुछ नहीं उसका ये हुआ। तो देखिए, अगर नरेंद्र मोदी को हराना है तो उनको आप डेवलपमेंट प्रोग्राम, जो जो एक छवि बनी हुई है, विकास का छवि नरेंद्र मोदी का, उस पर आपको काम करना पड़ेगा। और लगातार ये विपक्षी दल जो हैं वो वही हथियार रखे हुए हैं, हिंदू मुस्लिम और जातीय। जबकि इन दोनों से, हिंदू मुस्लिम करने से, अब देखिए ना, हर एक जगह नरेंद्र मोदी बीजेपी से दस गुना ज़्यादा विपक्षी दल हिंदू मुस्लिम हिंदू मुस्लिम नफरत, सांप्रदायिकता, इस सब की बात करते हैं। इससे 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 उनको उतना फायदा नहीं होता है जितना उससे ज़्यादा फायदा बीजेपी को हो जाता है। और वही वही खेल बिहार में हो रहा है। बिहार में आप यहाँ पर लोग देख रहे हैं कि कैसे यहाँ पर एनआईए की छापेमारी हो रही है, कितने लोग पकड़े जा रहे हैं जो कि अलग मॉड्यूल बनाए हुए हैं। बिहार अभी तक टेररिस्ट स्टेट के रूप में गिनती नहीं होता था, लेकिन अगर आप देख ले पाँच छः वर्षों से तो यहाँ पर है जो यासीन भटकल पकड़ा जाता है, दरभंगा में छापेमारी होती है तो क्या-क्या पकड़ा जाता है, पूर्वी चंपारण में देख लें, सिवान में देख लें, सभी जगह जो है ये चीज़ निकल के सामने आ रही है जो कि देश तोड़ने वाली जो बातें होती हैं वो निकल के आ रही हैं। ऐसे में इसका फ़ायदा किसको मिलता है? इसका फ़ायदा सीधे सीधे बीजेपी को मिलता है। तो इनके पास कुछ नया है नहीं और बस कहने के लिए है कि हम जातीय समीकरण को जोड़ लिए और इसके दम पर हम इतना सीट जीत जाएंगे। ये मोदी के सामने ये कभी भी सक्सेस नहीं हो पा रहा है। कांग्रेस भी लगातार वही एजेंडे अपनाई हुई है। उन्होंने भी पहले राफेल को मुद्दा बनाया, पेगासस को मुद्दा बनाया, क्या-क्या मुद्दा बनाया, लेकिन ये सारे जो फेलियर हो रहे हैं। अभी अदानी को लेकर देखिए, लगातार उनके द्वारा मुद्दा बनाया जा रहा है, लेकिन उनके शेयर बढ़ने शुरू हो गए। वैसे कोई आ, वैसा कोई भी साक्ष्य नहीं मिला है जिससे ये लगता हो कि अदानी ने जो है वो देश के जनता के पैसे को लेकर डुबा दिया या उसको ये कर दिया। लेकिन क्या है, कांग्रेस उसको लेकर संसद पर हमेशा चलने नहीं दे रही है। मीन्स कहने का मतलब है आपको इनकी योजनाओं और इनके कार्य प्रणाली पर जब तक आप टारगेट नहीं करेंगे, जब तक एक नया डेवलपमेंट मॉडल नहीं देंगे, तब तक मोदी को चुनौती दे पाना अभी मुश्किल ही लग रहा है।
अच्छा, एक सवाल ये है कि राहुल गांधी पद यात्रा कर रहे हैं, विपक्षी पार्टी के रूप में एक चेहरा बनाने की कोशिश उनकी जारी है। नीतीश कुमार समर्थन देंगे, tejashwi yadav समर्थन देंगे, क्योंकि उनके पिताजी एक समय में कांग्रेस के बहुत बड़े समर्थक थे, सोनिया मैडम कह के भी संबोधित करते थे। उत्तर प्रदेश के क्या सभी लोग उनको समर्थन देंगे? तो राहुल गांधी विपक्ष का चेहरा हो सकते हैं प्रधानमंत्री।
देखिए चेहरा, देखिए अब कैसे इसको मान लिया जाए, जो जो ये हैं चंद्रशेखर राव जो हैं वो बिना कांग्रेस के विपक्ष बनाना चाहते हैं और उनके प्रोग्राम में पहुंचते हैं अखिलेश यादव, उनके प्रोग्राम में पहुंचते हैं अरविंद केजरीवाल, बहुत सारे राज्य के जो पूर्व मुख्यमंत्री रहे हुए हैं, बड़े-बड़े नेता रहे हैं, वो पहुंचे हुए हैं। तो कैसे हम मान लें कि राहुल गांधी को लोग चेहरा बनाएगा? ये देखिए यहाँ पर तो नीतीश कुमार पहले खुद बनना चाहते थे, लेकिन वो सिचुएशन देखे कि कांग्रेस इनको भाव नहीं दे रही है, तो ये अंत में मोदी को हटाने के लिए कांग्रेस को भी समर्थन देने को तैयार हैं।
लेकिन सबसे बड़ा बात है देखिए कि आप जो हैं लड़ेगी बिहार में तो आरजेडी और जदयू ही और कांग्रेस जो भी इनका महागठबंधन है बीजेपी से वो, लेकिन यहाँ पर ये महागठबंधन उपचुनाव में कहाँ सक्सेसफुल हो पाया? आप देख लीजिए 2015 में जो नीतीश कुमार और लालू यादव मिलकर लड़े तो उस समय सबसे बड़ा बात था कि 2015 में नीतीश कुमार की छवि जो थी वो काफ़ी कद्दावर, मजबूत और एक, एक क्या कहा सुशासन वाले नेता की थी, और वो बिहार के लिए चुनाव था। नीतीश कुमार जैसा मजबूत चेहरा मुख्यमंत्री के लिए और बीजेपी ने कोई चेहरा नहीं दिया, ये कारण था कि बीजेपी पिछड़ गया उसमें। लेकिन देश का जो चुनाव है उसमें नरेंद्र मोदी का जो चेहरा है उसके सामने कौन चेहरा है? और आप राहुल गांधी की बात कर रहे हैं, राहुल गांधी के जो प्रवक्ता हैं जयराम रमेश, उन्होंने एक बयान दिया था कि हम 2024 में तो डायरेक्ट बीजेपी से लड़ने की स्थिति में नहीं है, लेकिन 2029 में है। तो एक तरह से उनका बयान ही हो गया कि हम 24 में हम मुकाबले में नहीं हैं। जब वो मुकाबले में नहीं है तो कैसे ये लोग उनका साथ देंगे? तो देखिए, और सब सब के पास बीजे कांग्रेस हो चाहे जो भी क्षेत्रीय दल हो, उनके पास मोदी को काउंटर करने के लिए वो अस्त्र नहीं है। देखिए, सबसे पहले बात की जितने भी क्षेत्रीय दल हैं इनमें है वंशवाद है, वंशवाद को लेकर बीजेपी हमेशा चोट करती है, और ये वंशवाद जो है ये उतना कारगर, उतना मजबूत नेतृत्व तो नहीं दे पा रहा है। चाहे आप यूपी की बात देख लें, महाराष्ट्र में देख लें, बिहार में ही tejashwi yadav को देख लें, यादव को देख लें। और दूसरा भ्रष्टाचार, सभी पर भ्रष्टाचार के बड़े गंभीर आरोप लगे हुए हैं और सारा लोग जानता है कि ये लोग के शासन में जब क्षेत्रीय दल का शासन रहता है, भाई भतीजावाद होता है, अपने लोगों को पद दिया जाता है, भ्रष्टाचार होता है। लेकिन मोदी सरकार जो है इस पर ये सब चीज़ नहीं लगे हुए हैं। बीजेपी में वंशवाद सुप्रीम स्तर पर नहीं है, फिर से है कि कोई बड़ा भ्रष्टाचार का आरोप नहीं लगा हुआ है। एक जो लोगों को सुविधा देना चाहिए, प्रधानमंत्री का ही कहना था कि हम 80 करोड़ लोग को एक साल और मुफ्त में अनाज देंगे। फिर से है कि बहुत सारी योजनाओं का उन्होंने चर्चा किया, जैसे कि ये वैक्सीनेशन को लेकर, जिस तरह कोरोना में उनका कार्य प्रणाली रहा उसको लेकर। तो मोदी सरकार को दिखाने के लिए, देश के पास रखने के लिए जो है बहुत सारा चीज़ है, लेकिन इन लोगों के पास काउंटर करने के लिए उसको कोई भी नया चीज़ नहीं है जिसके आधार पर यह कहा जा सके कि हाँ इनको हरा देंगे। वो केवल बस जातीय समीकरण के आधार पर। और देख लेना आप, बंगाल में भी देख लें, बंगाल में ममता बनर्जी खुद परेशान है भ्रष्टाचार को लेकर। वो खुद मान चुकी हैं कि उनकी पार्टी में भ्रष्टाचार इतना ज़्यादा है जो कि उनको परेशान कर रहा है। और ये बीजेपी के लिए सबसे बड़ा एज का बात है, क्योंकि बीजेपी शासित राज्यों में भी भ्रष्टाचार के मामले नहीं आए हैं। आप कुछ भी कह लें, लेकिन बीजेपी भ्रष्टाचार से मुक्त पार्टी एक तरह से रही है, जिस पर कभी भी गंभीर भ्रष्टाचार के आरोप नहीं लगे हैं और भ्रष्टाचार के कारण उनका सरकार नहीं गिरा है।
ये सबसे बड़ा आज तक उनका एक प्लस पॉइंट रहा है। तो कैसे उनको काउंटर करेंगे? बिहार में आप देख लें, बिहार में हर एक लेवल पर भ्रष्टाचार बढ़ा हुआ है। यहाँ पर जितने भी छापेमारी होती है, जितने भी यहाँ की एजेंसियाँ हैं, कितने को अरबपति लोग पकड़े जा रहे हैं जो सरकारी सेवक हैं। यहाँ बिहार में देख लें आपकी जो छवि जो है, जो बिहार की छवि बन रही है, जातीय संघर्ष हो रहे हैं यहाँ पर। फिर से रोज़गार को लेकर यहाँ पर नया सरकार बन गया छः महीना से, और इन लोगों का कहना था कि 10 लाख 20 लाख रोज़गार देंगे, लेकिन उसको लेकर कोई भी ठोस योजना अभी तक नहीं आई है, युवाओं को रोज़गार नहीं मिला है। तो ये सब जो फ्रंट है, अल-, अलग बात है कि मोदी जी ने भी दो लाख दो करोड़ रोजगार का वादा किया, वो नहीं पूरा कर पाए, लेकिन आप भी तो अपने राज्य में वादा करके अभी तक पूरा नहीं कर पाए हैं। तो कैसे मान लिया जाए कि आप देश लेवल पर जाएंगे तो अच्छा करेंगे, और यहाँ के लोग कैसे मान ले कि हम नीतीश कुमार को वोट देंगे तो ये प्रधानमंत्री बन जाएंगे, इनके समर्थन में कोई है नहीं, ये 16 सीट पर लड़ेंगे, 40 सीट हैं बिहार से, 35 भी सीट जीतते हैं जीतते हैं तो क्या ये प्रधानमंत्री बन जाएंगे? यही बस इनका देखिए, नीतीश कुमार का क्या है कि पहले तो ये सोचे कि हमको विपक्ष गले लगा लेगा, हमको प्रधानमंत्री का उम्मीदवार बना देगा, ऐसा हुआ नहीं तो फिर इन्होंने अपना प्लान बी जो है उस पर काम करना शुरू किया कि चलो हम नहीं बन पाएंगे लेकिन मोदी को भी नहीं बनने देंगे। और इसी फॉर्मूले पर यह है कि हम बिहार से जो उनचालीस सीट उनको मिला उसको किसी तरह कम करके हम उसको 10-15 पर ला दें। इनका है कि बंगाल में कहीं बीजेपी फ्लॉप हो जाती है। देखिए आशाओं पर इनका टीका हुआ है, काम पर नहीं टिका हुआ है। और जो बीजेपी है वो सब जगह काम कर रही है, सब जगह अपना जो संगठन है उसका विस्तार करना। बिहार में भी आप देख रहे होंगे कि सब काम शुरू हो गए हैं उनके द्वारा। तो ये जो काम जो है ना, इस पर उनको विश्वास है कि हम हमको कोई चुनौती नहीं मिलेगी। और अभी का जो वर्तमान परिदृश्य है उसमें दिखाई भी दे रहा है कि मोदी को चैलेंज करने के लिए एक चेहरा नहीं बन पाया है। और बिहार से, बिहार में भी देखिए, बिहार में भी कोई ये दो प्लस दो राजनीति में नहीं होता है कि चार हो जाएगा, कभी दो प्लस दो घट के दो ही रह जाता है। तो ये भी हो सकता है बिहार में। बिहार में देखिए कि बिहार के लोग जो है ना राजनीतिक रूप से बहुत सक्रिय हैं। वो वो जान रहे हैं कि हमें आरजेडी को वोट देने से क्या होगा, tejashwi yadav प्रधानमंत्री बनने नहीं जा रहे हैं, नीतीश कुमार को कोई समर्थन नहीं है, तो फिर हम वोट बर्बाद करें क्यों। और बिहार में भी हेवी एंटी इनकम्बेंसी है नीतीश कुमार के खिलाफ। अब ऐसा स्थिति हो गया है कि नीतीश कुमार जिस दल के साथ चुनाव लड़ रहे हैं वो हार जा रहा है। अब देखिए बोचहा में बीजेपी के साथ लड़े उपचुनाव, वहाँ वो हार गए। कुढ़नी में देखिए वहाँ वो हार गए। गोपालगंज में देखिए वहाँ वो हार गए। मोकामा में कहा जाता है कि वो आरजेडी नहीं जीती बल्कि वो अनंत सिंह जीते हैं, ये बातें कही जा रही हैं। जिस तरह नीतीश कुमार का जो अभी यात्रा चल रहा है, जिस तरह विरोध प्रदर्शन चल रहा है, वो चाहे उनकी पार्टी में भी जिस तरह विरोध हो रहा है, उनकी पार्टी में भी ये आरोप लगाए जा रहे हैं कि आप कैसे आ, पूरे दल को जो है, जो कि एंटी लालू बना हुआ था, उसको फिर आप लालू के हवाले करने जा रहे हैं।
तो ये बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि विरोधाभास पैदा कर रही है। इसमें सैंतीस सीट का दावा करना ये आ, अभी उस कंडीशन में नहीं है आरजेडी या महागठबंधन। तो देखिए, Amit Shah की बातें अभी तक, अभी आज के डेट में उनकी बातें सही है कि उनका कोई चैलेंज नहीं है। हाँ, अगर ये लोग कोई चेहरा बना लेते हैं, अगर पूरे विपक्ष में गठबंधन हो जाता है, अगर कोई ये बड़ा कोई ऐसा मुद्दा चुनते हैं जो कि नरेंद्र मोदी को काउंटर कर सकता है, तो ही कहा जा सकता है कि मोदी के लिए समस्या पैदा हो सकता है। लेकिन आज की स्थिति में मोदी के लिए कोई समस्या नहीं है और जो रेटिंग बता रहे हैं उसके अनुसार भी देश के जनता की पहली पसंद नरेंद्र मोदी ही है।
तो देश की पहली पसंद नरेंद्र मोदी हैं। और एक और सवाल है कि 28 तारीख को जो 25 तारीख को जो महारैली होने वाला है महागठबंधन की तरफ से, Amit Shah भी आने वाले हैं, क्या हो सकता है?
देखिए, महागठबंधन में ये मैसेज देने की कोशिश है। देखिए, चुनाव की तैयारी शुरू हो गई है। ये रैली जो है वो इसलिए किया जा रहा है कि ये मैसेज दिया जाए कि हम लोग जो है मिलकर 2024 का लोकसभा चुनाव लड़ेंगे और मोदी को हटाएंगे। लेकिन सबसे बड़ा बात है कि क्या बिहार में ही महागठबंधन होने से बीजेपी की सरकार दिल्ली से हट जाएगी? ये सबसे बड़ा प्रॉब्लम है। और
tejashwi tejashwi yadav तो मिले हैं अरविंद केजरीवाल से, उधर से झारखंड सरकार से भी tejashwi yadav मिल रहे हैं।
मिले वो अच्छी बात है, लेकिन सबसे पहले ये देखना चाहिए कि क्या मिलने से, देखिए दिल्ली में 2014 हो या 2019 हो, लोकसभा में एक भी सीट दिल्ली से आम आदमी पार्टी नहीं जीत पाई है। क्या आरजेडी के समर्थन करने से जीत जाएंगे क्या वो? क्या भी कितना आधार है दिल्ली में आरजेडी और जदयू का? क्या बिहार में आम आदमी पार्टी के समर्थन करने से आरजेडी और जदयू को फायदा होगा क्या? कितना आधार है यहाँ पर आम आदमी पार्टी का? कितना आधार है जदयू का और आरजेडी का झारखंड में कि वहाँ पर उनको सफलता मिल जाएगी? कितना आधार है बिहार में झारखंड मुक्ति मुक्ति मोर्चा का कि उनके समर्थन करने से ये हो जाएगी? देखिए, ये जो आ, भले ये बात करके दिखा दे कि हम लोग साथ में हैं, हम लोग बात कर रहे हैं, लेकिन एक जो गठबंधन होता है ना, जिस मजबूत विपक्ष जिसमें एक नेता हो, एक उनका ये मैनिफेस्टो हो, इनका मैनिफेस्टो क्या है? मोदी हटाओ। बस इनका सारे विपक्षी दलों का है कि मोदी को हटाओ, देश में जो है वो नफरत फैलते जा रहा है, प्रेम नहीं है कि हाँ पूंजीपति के हाथों में सरकार चला गया है।
पूंजीपतियों के द्वारा चलाई जा
अरे पूंजीपति किसके समय में पैदा हुए? ये जितने भी पूंजीपति की बात होती है, सबसे अधिक अडानी ने अपने जीवन में फायदा कमाया था राजीव गांधी के समय में। एक साधारण हीरे व्यवसायी से वो पॉलीमर का बिजनेस करके अरबपति बन गए थे और वो लगातार मनमोहन सिंह के सरकार में भी फायदा उठाए हुए हैं, अंबानी, अडानी, चाहे जो भी जिसका भी बात हो। पूंजीपति जो हैं वो सब कोई जानते हैं कि पूंजीपति को जो है वो टैक्स ज़्यादा देते हैं, सरकार उनको कॉरपोरेट टैक्स में छूट देती है, बहुत सारी सुविधा देती है। ये तो सबके लिए है भाई। आपने कांग्रेस की सरकार ने ही प्राइवेटाइजेशन, लिबरलाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन को लागू किया, वही भी निवेश करना शुरू किए, तो भाई उनका ही लक्ष्य था, वही तो हो रहा है, प्राइवेटाइजेशन हो रहा है, प्राइवेट कंपनियां हाथ आगे बढ़ रही है।
तो पूंजीपति का तो बात नहीं है। देखिए, वो ये केवल दिखाने के लिए होता है, गरीबों को दिखाने के लिए होता है कि अमीरों को पैसा दिया जा रहा है। ये पूंजीपति ही देश में इंडस्ट्री लगाते हैं, बहुत कुछ करते हैं, रोजगार देते हैं। और अलग बात है कि उनको हर एक सरकार फायदा देती है। मोदी सरकार ने भी फायदा दिया है, कांग्रेस सरकार में भी फायदा दिया है बहुत सारे पूंजीपतियों को। ये कोई नई बात नहीं, वो देश के नागरिक हैं, आपके यहाँ रोजगार करते हैं, आपके यहाँ बिजनेस लगाते हैं। आखिर बिहार में ही आप क्यों करते हैं कि बिजनेस समिट यहाँ पर किया जाए? यहाँ पर क्यों आप बुलाते हैं उद्योगपतियों को कि आके उद्योग लगाएं? आप भी तो उनको सहायता करेंगे ना। वो अगर मानिए बिहार में कोई उद्योगपति आता है तो उसको आप जमीन देंगे कि नहीं देंगे, उसको आप टैक्स में रिबेट देंगे कि नहीं देंगे, उसको इंफ्रास्ट्रक्चर देंगे कि नहीं देंगे आप, उसको प्रॉब्लम होगा तो क्या राज्य उसको सहायता देगा कि नहीं देगा? तो ये केंद्र स्तर पर ये तो शुरुआत इतिहास से रहा हुआ है कि ये दिया जाता है। तो ये पूंजीपति जो है ये कह के बस ये सिंपैथी लेना चाहते हैं, लेकिन इसका फायदा कुछ होता नहीं है। या अडानी अंबानी की बातें और सूट बूट की सरकार ये तो 2015 से चल रही है। इस 2019 में क्या फायदा हुआ? बीजेपी को ज़्यादा सीट मिल गया। तो देखिए ये सब चीज़ जो है ना, इस सबसे, इन सब चीज़ों से इन्हें ऊपर उठना पड़ेगा। इनके पास वही है कि हिंदू मुसलमान की मुसलमान को प्रॉब्लम है, सरकार मुसलमानों को इग्नोर कर रही है, ये कर रही है, वो कर रही है, ये सब, इस सबसे देखिए, इस सबसे बीजेपी को ही फायदा होता है। और यही ब्रह्मास्त्र को ये लिए बैठे हैं। विपक्ष के पास क्या सटीक मुद्दा है? एक भी क्या मोदी पर भ्रष्टाचार के आरोप इन्होंने इनके सार्वजनिक 20 सालों में लगा पाया है? नहीं लगा पाया है। एक भी ऐसा चीज जिससे देश डूब गया हो, राज डूब गया हो, बर्बाद हो गया हो, चाहे नोटबंदी हो, चाहे जो भी हो। नोटबंदी के अलावा आपको बता दें कि ये लॉकडाउन को लेकर जो क्रिया कार्य प्रणाली था, ये सब चीज़ को लेकर कभी ये सिद्ध कर पाए कि ये देश को गर्त में ले गया? तो केवल मोदी हटाने का जो इनका जो ये है वो बस काफ़ी नहीं है। जनता हटाने के बाद ऑप्शन खोजती है कि उससे बेहतर ऑप्शन कौन हो सकता है, जो कि ये लोग दे नहीं पा रहे हैं। इनके पास वैसा चेहरा नहीं है, वैसा विजन नहीं है, और ये पुराने ही अस्त्रों पर मोदी से लड़ते जा रहे हैं, जबकि मोदी का जो अस्त्र है वो रोज अपडेटेड होते जा रहा है और इनका जो पुराना है वो पुराना ही है, उसी फॉर्मेट में है। तो मुश्किल है आज की स्थिति में मोदी को हटा पाना इनके लिए मुश्किल है। और सैंतीस सीटों की बात कर रहे हैं tejashwi yadav, सैंतीस सीट लाना इनके लिए बहुत मुश्किल काम और उसके लिए बहुत सारा काम करना पड़ेगा, तभी ये हो सकता है, जो कि आज के डेट में बहुत मुश्किल लगता है।
तो क्या लगता है, क्या tejashwi yadav वाकई में बिहार में सैंतीस सीटों पर अपना कब्जा जमा पाएंगे या फिर सीधे सीधे बीजेपी इसका फायदा उठाएगी? क्या 2024 में बीजेपी की tejashwi yadav ने नो एंट्री लगा दी है? आपको क्या लगता है विपक्ष का चेहरा कौन हो सकता है? आप भी अपनी राय कमेंट सेक्शन में रख सकते हैं। ये चर्चा कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। आप जुड़े रहिए हमारे चैनल the Bihar top के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।